नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक बार फिर से आपके अपने चैनल Learning Empire पर मेरे यानी अनु के साथ। And as you all can see on your screen, आज का हमारा टॉपिक है coronil. coronil के बारे में ये दावा किया जा रहा है कि पहली आयुर्वेदिक ड्रग है जिसका इस्तेमाल coronavirus के ट्रीटमेंट के लिए किया जा सकता है। तो इसी के बारे में विदाउट एनी फर्दर डिले चलिए जानते हैं। कंटेंट ये है दोस्तों कि 23 जून 2020 यानी आज के दिन सुबह के समय में पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा किया है कि उन्होंने covid 19 ट्रीटमेंट के लिए पहली आयुर्वेदिक दवा जो है वो बना ली है। बाकायदा पतंजलि ने एक किट लॉन्च की है जिसका नाम उन्होंने दिव्या कोरोना किट रखा है। इस किट में तीन चीज़ें दिखेंगी। पहला है swasari vati, ये टैबलेट है। दूसरा है coronil, ये भी टैबलेट है। और तीसरा है अनु, ये ऑयल है यानी तेल है। दो प्रकार के टैबलेट और एक प्रकार का तेल इस पूरी किट में आपको मिलेंगे। इस किट के बारे में पतंजलि ने क्लेम किया है कि जितने भी लोगों ने अभी तक इस किट की दवाइयाँ ली हैं उन सभी में 100% पेशेंट रिकवरी रेट देखा गया है, वो भी सिर्फ सात दिनों के भीतर। तो आप इधर देख सकते हैं दोस्तों कि बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स ने इसको कवर किया है। इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल आप यहाँ देख सकते हैं, हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल आप यहाँ देख सकते हैं, इसी तरीके से लाइव मिंट का आर्टिकल आप यहाँ देख सकते हैं। तो अब अगर हम इसकी बात करें तो दोस्तों जैसा ऑलरेडी कह चुकी हूँ मैं कि दावा किया जा रहा है कि पहली आयुर्वेदिक मेडिसिन है, ये सिर्फ पतंजलि की तरफ से दावा किया जा रहा है, अभी इस दावे की पुष्टि नहीं हुई है। तो वहीं यहाँ पे लिखा हुआ है कि the efficacy of coronil has not been corroborated by any independent medical body as of yet, यानी कि अभी तक किसी भी इंडिपेंडेंट मेडिकल बॉडी ने इस दावे की पुष्टि नहीं की है और जब तक कि इसकी पुष्टि नहीं हो जाती है तब तक इसके बारे में कुछ भी कहना पॉसिबल नहीं होगा। हालांकि योग गुरु baba ramdev ने ये क्लेम किया है कि पतंजलि आयुर्वेद ने जो है पहली ऐसी आयुर्वेदिक दवाई बनाई है जो covid 19 का सक्सेसफुल ट्रीटमेंट करने में कारगर साबित हो सकती है। इसका नाम है coronil. और आप सभी को पता है दोस्तों covid 19 एक रेस्पिरेटरी डिसीज है और इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से क्योर कर सकता है और वो है कोरोना वायरस, सॉरी, ये coronil दवाई। अब बात करते हैं कि इसको बनाया किस किस ने है, तो पतंजलि और निम्स जयपुर यानी national institute of medical science Jaipur की ब्रांच ने, इन दोनों ने मिलके इस दवा को बनाया है। फर्दर अगर हम इसकी और बात करें दोस्तों तो इसमें एक कोरोना किट है। इस किट में आपको तीन चीज़ें मिलेंगी, coronil और swasari vati, ये टैबलेट्स हैं, और एक ऑयल की शीशी मिलेगी जिसका नाम है अनु ऑयल। इस किट की पूरी पूरी की पूरी किट की जो कीमत है वो छः सौ रुपये निर्धारित की गई है।
और पतंजलि के द्वारा ये कहा गया है कि जो व्यक्ति बिलो पॉवर्टी लाइन रहते हैं उनको ये kit free of cost provide कराई जाएगी। इंग्रेडिएंट्स जो है coronil को बनाने में सौ से ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं, जिनमें से मेन इंग्रेडिएंट हैं अश्वगंधा, गिलोय और तुलसी। अब इसके प्रिस्क्रिप्शन की बात करते हैं। पंद्रह से अस्सी एज का जो ग्रुप है दोस्तों, इस एज ग्रुप में व्यक्ति जब खाना खाएगा तो उस खाना खाने के वन एंड हाफ आवर के बाद गर्म पानी से दवाइयाँ लेनी होंगी। इसी तरीके से ये अडल्ट के लिए प्रिस्क्रिप्शन है। अब अगर बच्चों की बात की जाए, यानी छः से चौदह वर्ष की उम्र के बच्चों की बात की जाए, तो पतंजलि के द्वारा कहा गया है कि अडल्ट को जितनी दवाइयाँ देनी है उसका आधा डोजेस जो है इन बच्चों को दिया जा सकता है। इस दवा के लिए दोस्तों दो ट्रायल हुए थे। पहला जो ट्रायल था वो दिल्ली, अहमदाबाद जैसे कई बड़े-बड़े शहरों में हुआ था, जिसमें टोटल 280 पेशेंट्स का पार्टिसिपेशन था। और इसका जो ट्रायल था दोस्तों, पहला ट्रायल, उसी में ही 100% रिकवरी आ गई थी और वो भी सिर्फ सात दिन में। और पतंजलि के द्वारा कहा गया है कि ड्रग पे, डिसीज़ पे कंट्रोल करने के बाद, इसके कॉम्प्लिकेशंस पे कंट्रोल करने के बाद आगे और भी ट्रायल्स किए गए और सभी में पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिला है। अब अगर हम इसकी और बात करें दोस्तों, तो research based medicine clinical trial हुआ है और वो किसके साथ हुआ है, निम्स जयपुर के साथ किया गया है। इस ट्रायल के बाद यह दावा किया जा रहा है दोस्तों कि जो लोग थे जिन्होंने ये दवाइयाँ ली हैं उनमें एक भी व्यक्ति के साथ कैजुअलिटी नहीं हुई है, यानी कोई भी व्यक्ति मरा नहीं है और सभी के सभी रिकवर हो गए हैं। 69% जो थे सिर्फ तीन दिन में ही रिकवर हो गए, बाकी जो बच गए थे वो सभी 100% जो हैं सात दिन में रिकवर हो गए। मैक्सिमम रिकवरी रेट के बारे में जो दावा किया जा रहा है वो है सिर्फ सात दिन। हालांकि अगेन मैं ये बोल रही हूँ कि इसके बारे में ये सिर्फ पतंजलि का दावा है, गवर्नमेंट की तरफ से या किसी भी इंडिपेंडेंट मेडिकल बॉडी की तरफ से इस दावे की अभी तक पुष्टि नहीं की गई है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात की जाए तो डब्ल्यू एच ओ ने भी कहा है दोस्तों कि हालांकि कुछ ड्रग्स का अभी तक ट्रायल ही चल रहा है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि कोई पर्टिकुलर दवाई जो है कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट के लिए मार्केट में आ चुकी है। अगर अब टोटल केसेस की बात की जाए तो इंडिया में जो कोविड नाइन्टीन के टोटल केसेस हैं वो साढ़े चार लाख से ऊपर जा चुके हैं, जिनमें से चौदह हज़ार लोगों की असमय मृत्यु हो गई है। अगर वर्ल्ड लेवल पे बात की जाए तो नौ मिलियन से ज़्यादा लोग अभी तक अफेक्ट हो गए हैं, जब से ये दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से लेकर अभी तक की अगर मैं बात करूं। अभी हाल ही में आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा ये कहा गया है कि पतंजलि अपने इस ड्रग की अभी एडवर्टाइजमेंट करना बंद कर दे, क्योंकि अभी तक इस ड्रग की आपके क्लेम्स की अभी तक पुष्टि नहीं हो पाई है। तो जब तक पुष्टि नहीं हो जाए तब तक आप इस ड्रग की एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते।
उन्होंने एक एक्ट का हवाला दिया है जिसका नाम है drugs and magic remedies objectionable advertisement act 1954। तो इस एक्ट के तहत आयुष मिनिस्ट्री ने मना किया है पतंजलि को कि आप इस ड्रग की जब तक पुष्टि ना हो जाए तब तक एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते। तो यहाँ पे ख़त्म होता है दोस्तों आज का हमारा सेशन। आई होप आप सभी को आज के सेशन से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। इफ येस तो do like, share and subscribe our channel and press the bell icon for more updates. Most importantly stay home, stay safe, God bless you all. जय हिंद।